जहां पर 13 नौंबर कुत्ता प्रदेश की नौवदान सबासीटों पर उपचुनाव होना है। कॉंगर्स और सपा में लंबे समय से खिचतान देखी जा रही है। समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे ये अब बड़ा सवाल है। तो उत्तर प्रदेश में विदान सबाव चुनाव में कॉंगर्स के चुनाव ना लड़ने पर पूर्व कॉंगर्स नेता प्रमूद कृष्णम ने तंच कसा है। प्रमूद कृष्णम ने लिखा कि कॉंगर्स को अपना दफ्तर और छंडा भी समाजवादी पार्टी को सौंप देना चाहिए। दरसल अखली शादव के एलान के बाद कयास ये लगाया जा रहा था कि जिन सीटों पर अभी समाजवादी पार्टी ने उमिद्वार नहीं उतारें उन सीटों पर उमिद्वार को लेकर कॉंगर्स के उमिद्वार हो सकते हैं और वही इस पर चुनाव लड़ेंगे समाजव तो उत्तर प्रदेश में विद्वार उचुनाव में सभी सीटों पर सांकिल चुनाव निशान पर लड़ने पर बीजेपी ने कॉंगर्स पर तंच कसा पार्टी प्रवक्ता राकेश उतर पार्टी ने कहा कि एस पी ने कॉंगर्स को धोबी पच्छाड दाव दिया उन्हो हो गया वो आज कॉंगर्स परटी को दे दिया है और कॉंगर्स परटी इतनी मजबूर है कि पांस सीटों की मांग करते करते आखिरकार बिना चुनाव लड़े ही संतोस कर रही है